Hello everyone, welcome you all at Locase Sir Unlimited Study Zone प्यारे बच्चों सभी का स्वागत है युवराज बैच में और चल रही है Class Tense की Lecture No.5 जिसमें हम Continue कर रहे हैं Present Perfect Tense कर चुकेते हैं आज हम करेंगे Present Perfect Continuous थोड़ा से दिया आप भूल गया हैं तो मैं बता देता हूँ कि हम लोग क्या पढ़ रहे थे हम लोग पढ़ रहे थे Present Tense आप सभी को याद होगा कि हम लोग पढ़ रहे थे क्या Present Tense Present Tense में हमने पढ़ लिया क्या हमने पढ़ लिया है Present Indefinite पढ़ लिया है इसके बाद हमने क्या पढ़ लिया है Continuous पढ़ लिया है इसके बाद मैंने क्या पढ़ा अपको इसके बाद मैंने आपको perfect बढ़ा दिया है और आज बारी है present perfect continuous की present perfect continuous की अगर आपको भूल चुका है कि indefinite में क्या होता था तो indefinite में जो बाते होती थी बो आदत से related होती थी ओके आदत से रिलेटेट, खाता है, खाती है, खेलता है, ता है, ती है, आता था, फिर इसके बाद कंटिनिवस आया, जिसमें आया था, रहा है, रही है, रहे है, फिर इसके बाद प्रफेक्ट आया, मतलब चुका चुकी चुके, चुका चुकी, चुके, मतलब जो काम तुरं खाल ये या यी ये बहुत अच्छे से याद रखेगा मैंने आपको बहुत ही क्लासिफाई करके ये चीज बताईए कि जहां पर आपको ये दिख जाए ना बच्चों वहां पर आपका perfect tense है क्या है बटा perfect tense है बहुत अच्छे से इन सब चीजों को याद रखिएगा ओके आज हमको पढ़ना है perfect continuous perfect continuous की एक पहचान होती बच्चों number one इसमें समय का बोध होगा समय का बोध होगा बोध मतलब क्या होता है आपको sense होगा knowledge होगा कि कहीं न कहीं इसमें समय involved है और इसकी पहचान क्या होगी कि कोई काम है ना कोई काम पहले समय से चल रहा था है और अब ही अभी जो है किसका बोध होगा time का तो एक तो आपको इसमें time का sense मिलेगा बच्चों है ना तो time का sense अभी हम समझेंगे कि उस time के sense का अनुमान हम कैसे लगाएंगे ठीक है ना और अब इसमें जो आपको hint मिलेगी इसको पहचानने के लिए तो मैं आपको कुछ लेटर बता रहा हूँ जैसे है चुका रहा है चुका रहा है चुकी रही है ओके चुका रहा है चुकी रही है ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी चुका रहा है चुकी रही है चुके रहे है ठीक ना ये इसकी पहचान है चले बच्चों तो बच्चों आँगे बढ़ने के पहले मैं सबसे पहले आपको टाइम सेंस बता दूं कि समय का अंदाजा जो है okay time sense समय का अंदाजा का अंदाजा okay मैं बिलकुल हिंदी में आपको पढ़ा रहा हूं कि आपको समझ में आए अच्छे से अगर आप Hindi medium या आपको समझ में आने की दिक्कत होती न, ऐसे English में पढ़ाते हैं तो problem होती है, मैं full to Hindi में लेकर आपको चलना हो, समय का अंदाजय मतलब time का sense लगाने के लिए, आपको मैं थोड़ी सी चीजें बता देता हूँ, कैसे लगाओगे, देखो बिटा इसमें दो च निश्चित समय और एक अनिश्चित समय, अनिश्चित समय का मतलब क्या होता है, देखो निश्चित समय का मतलब होता है सुबह से, जैसे मैं बोलू युवरास सुबह से क्रिकट खेल रहा है, और मैं अनिश्चित समय बोलू दो घंटे से, तो देखो ये तो पता है कि बारिश निकलने के बाद, मगर दो घंटे में पता नहीं चल रहा है कि ये उतलें तो समझिवें नहीं यह सो नो, बट सुबह से में समय समय रहा है, जैसे मैं कहूंगा, शाम से, रात से, बारिश हो रही है, मैं कहूंगा, कल रात से बारिश हो रही है, यह सो नो, कल रात से बारिश हो रही है, हाँ, मिल गया हाँ में अपना sentence, चलो देखो भाई साथ, कल रात से, बारिश हो रही ह हो रही है तो आप से मैं पूछूंगा ये कौन सा सेंटेंश है बिटा देखो बारिश अभी भी हो रही है हो रही है न? मतलब present है बोलो हाँ present है perfect भी है क्योंकि अभी अभी भी वह काम चल रहा है कल रात से बारिश हो रही है अभी रुकी नहीं है मतलब perfect भी है और time भी दिया है देखो continuous भी है क्योंकि लगातार हो रही है तो बिटा ये present perfect continuous है अगर आपको समझ में आगे हो तो अच्छी बात नहीं तो जिसमें time लिखा होता है कल रात से ये समय जो दिया हो ओके और यहां पर हो रही है मतलब यहां पर कुछ काम हो रहा है समझ गए तो मतलब इसका मतलब समझ जाओ वो क्या होगा present perfect continuous clear ना रहा रही रहे दिख जाए और साथ में आपको समय दिख जाए इसका मतलब वो present perfect continuous है समझना बच्चों बहुत ही आसान है समझना बहुत ही आसान है आ जाओ तो फिर देखते हैं इसके sentence कैसे बनाते है तो मैं बात कर रहा था समय की तो बच्चों समय में अगर निश्चित समय है सुबह से राच से तो आप यूज करोगे since का किसका since morning since evening और अगर निश्चित समय है तो आप for का use करोगे किसका use करोगे for का from का use मत करना from का use नहीं करना है from का use होता है जगह से समय के लिए use नहीं होता from from किसके लिए use होता है जगह के लिए समझे गे ना from Delhi to Goa from Delhi to Goa यह देखिए यहाँ पर from का इस्तमाल जगह के लिए होता है है ना yes तो for का इस्तमाल करना है, from का मत करना, क्योंकि बच्चे लोग बोलते हैं, from का इस्तमाल तो नहीं करना, नई, for का, और for का इस्तमाल कब करोगे, अनिश्चित समय के लिए, किसके लिए, अनिश्चित समय के लिए, uncertain time, undefinite time, समझ गया न, वहाँ पर होगा, तो आओ देखते ह कि sense और for का इस्तमाल कहा करते हैं, तो यह अपन ने अपनी sheet खोल लिए, यह देखे, sense का प्रयोग कहा करेंगे, निश्चित समय के लिए, for का प्रयोग कहा करेंगे, अनिश्चित समय के लिए, यानि कि time duration के लिए, दो घंटे से, तीन घंटे से, और निश्चित समय के लिए किस का यूज़ करेंगे, Sains का, चाहिए, दिखते हैं, Sains का उपयोग, निश्चित समय, जैसे मैंने कहा, युबराज दो बज़े से सो रहा है, तो Sains 2.00, युबराज दो बज़े से खेल रहा है, 2.00, Sains 2.00, 2.00, 3.00, मतलब घडी का कोई भी समय है, घडी का कोई भी समय है, है, Sains 2.00, 1998, 2005, 2009, 2012, इसमें भी किस का इस्तमाल करोगे, बेटा, Sains का, ओके, हाँ, Monday, Tuesday, मतलब पहचान, identify है, गुरु वार्षे, शुकुरु वार्षे, मंडे से, किस का इस करोगे, Sains का, समय दिया गया है, मौर्निंग से, इविनिंग से, आफ्टर नून से, नाइट से, मै बीछे वाला कल, yesterday, बीछे वाला कल, कल के पहले वाला कल, क्या बोलते है, day before, yesterday, है ना, बच्पन से, since childhood, जन में से, since birth, उस दिन से, since that day, है ना, since my dad was born, जब से मेरे पापा पैदा हुए, जब से मेरे पापा पैदा हुए, since my dad was born, देखे, अब मैंने, आप अगर छोटे बच्चे हैं, आपको पता होगा, कि जब से को, आपके teacher ने सिखाया होगा, when, क्या होगा, when, है ना, when, when you go with them, जब तुम उनके साथ गए थे, जब तुम उनके साथ जाते हो, sorry, गए थे मेरे वेंट आएगा, तो जब, जब के लिए when बट बेटा, देखो, यहाँ पर समय की बात है, तो समय में since my dad was born, तो समय के लिए जब जब का इस्तमाल करोगे, अगर जब समय का बूध कराएगा, तो किसका इस्तमाल करोगे आप, since का, time को बताने के लिए since का, समझ में आया ना, हाँ, अब आंगे देखते हैं, for का इस्त Wait for two seconds, wait for minute, wait for a minute, wait for a minute बोलते हैं, wait for a minute, wait for a minute, wait for a while, while मतल्ब थोड़ा समय के लिए, momentary, थोड़ा समय के लिए, wait for a long, थोड़ा ज़्यादा समय के लिए, ओके मिनट घंटों के लिए wait for hours wait for days कई दिनों के लिए कई हपतों के लिए बट यदि लिख जाता कि बुद्धवार से तो क्या होता since Wednesday क्या होता wait for month कई महीनों से कई महीनों से बारिश हो रही है फौर लगेगा कई सालों से पानी नहीं बरसा क्या लगेगा फॉर लगेगा 1996 से पानी नहीं बरसा क्या लगेगा सिंस लगेगा centuries कई सालों से कई शतकों से यहां पर क्या लगेगा फॉर लगेगा क्या लगेगा बिटा फॉर लगेगा फॉर मैनी डेज for hours, for month, for years वनलब जहां पर आपको complete जानकारी नहीं है वहां पर आपका क्या लगेगा for लगेगा clear है ना? अगोशित समय है कोई declared time नहीं है एक duration दिया गया है तो duration जब है पक्का नहीं है एक समय का band दिया गया आपको duration दिया गया है यहां से लेके यहां तक तो आपको क्या लगेगा for लगेगा आई बस समझ में आईए देखते हैं तो present perfect continuous कैसे बनाते हैं आईए जानते हैं बड़े मजे के साथ कि present perfect continuous को कैसे बनाना है मैंने अभी पहचान बता दी इस tense में mainly जो होता है main verb जो होती है उसके साथ रहा है main verb के साथ में क्या रहा है रहा है रही है रहे है रहा है रही है रहे है समझ गया ना रही हूँ यह सब आता है और बाकी पूरा का पूरा continuous tense होता है बस इसमें समय रहता है क्या रहता है समय के साथ से लगा रहता है सुबह से बारिश हो रही है रात दो बजे से बारिश हो रही है बस तो पहचानना बहुत आसान है रहा है रही है रहे है और साथ में क्या लगा रहेगा समय के साथ से समय के साथ से मतलब कोई काम पहले से चलके अभी भी चलता आ रहा है वरतमान में भी हो रहा है और पहले से भी हो रहा है फर्क सिर्फ इतना है कि यहाँ पर समय के बारे में भी बताया जाता है और ध्यान रहे कि समय के साथ से का प्रियोग होता है किसका यूज होगा से का अब आईए बच्चों देखते हैं कुछ टेंस देखेंगे इसके हम और उसके पहले मैं आपको सबसे पहले मैं क्या लेकर आता हूँ जैसे हर बार मैं आपको बताता हूँ कि सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ अफर्मेटिव क्या पढ़ाता हूँ अफर्मेटिव यानि की साधारन अफर्मेटिव मतलब साधारण फिर उसके बाद मैं आपको बताता हूँ निगेटिव निगेटिव को हिंदी में बोलते हैं बच्चो नकारात्मक और फिर उसके बाद मैं आपको पढ़ाता हूँ इंट्रोगेटिव इंट्रोगेटिव देखे अफर्मेटिव को ही सकारात्मक एक्शली बोलते हैं सकारात्मक बोलना चाहिए ज़्यादा बेटर इसको सकारात्मक है साधान से अच्छा सकारात्मक बोली आप लोग इंट्रोगेटिव याने की प्रश्न वाचक और चौथा मैं बताता हूँ आपको निगेटिव इंट्रोगेटिव यादोगा उसमें निगेटिव भी रहता है साथ में इंट्रोगेटिव भी रहता है क्या तुम्हें स्कूल नहीं जा रहे थे क्या तुम्हें स्कूल नहीं जा रहे थे नहीं जा रहे हो, क्या तुम स्कूल नहीं जाते हो, तो not भी involved रहता है और question mark भी involved रहता है चलिए, तो चारव में सबसे पहले हम लेके आते हैं affirmative, यहने की सकरात्मकवाब, तो देखे, affirmative का code word क्या है उसको हम लेके चलते हैं, affirmative को चलिए तो affirmative में हम आपके लिए लेकर के चलते हैं, कि affirmative में हमको कैसे करना है यह देखिए यह affirmative का आपके सामने दिया हुआ है formula कैसे करना है तो सबसे पहले आएगा subject, क्या आएगा बेटा subject आएगा, फिर इसके बाद देखो आपको पता होगा, perfect में क्या आता था, has या have आता था क्या आता था, has या have, इसमें आएगा has, साथ में आएगा have, या तो has आएगा, या तो have आएगा दो में से एक लिए ले लिना, आपको पता है कि has कहा आता है, और have कहा आता है समझ गया ना, third person singular में क्या आता है, has आता है बाकी में क्या आता है? हैव तो यदि आपको भूल गया है तो आप याद कर लो कि हैज का इस्तमाल कहा आता है? थर्ड परसन सिंगुलर समझ गये न? मैंने परसन के बारे में पिछले फर्स्ट वीडियो में बताया था थर्ड परसन सिंगुलर में हैज या हैव आता है? क्लियर न? हैज आता है और बाकी के लिए हैव आता है फिर इसमें क्या लगा होगे? बीन लगा होगे क्या लगा होगे? बीन भूला मत भाई सब इसमें बीन लगता है फिर क्या लगता है? इसमें वर्ब की first form लगता है या for लगाओ, since लगाओ या for देख करके, और फिर उसके बाद यहाँ पर time, जो भी time है, वो लगा दो गए, ठीके ना, चलिए, अब एक मैं दिखा देता हूँ आपको, मैं बता देता हूँ, युबराज, दो बजे से, दो बजे से, क्रिकेट खेल रहा है, खेल रहा है, देखते ही पहचान हो गई, समय लगा है, दो बजे से, रहा है, लगा है, मतलब क्या है, यह present perfect continuous, present perfect, अब आईए इसको बनाते हैं, इसका हम tense English में, सबसे पहले आएगा, युबराज, इस नहीं आएगा, हैज आएगा, क्या आएगा, हैज आएगा, क्योंकि यह क्या है, perfect continuous है, हैज यह आएव आता है, तो युबराज क्या है, singular है, वो third person है, तो third person singular में हैज आता है, युबराज, हैज, बीन, युबराज, हैज, बीन, ये क्रिकेट सिंस सिंस 2 o'clock बिलकुल सही युबराज has been playing cricket since 2 o'clock क्योंकि कोई काम सुबह से अभी भी चल रहा है बीन वहाँ लगता है जो काम पहले से चलता आ रहा है और अभी भी चल रहा है तो बीन तब लगता है जब कोई काम चलता आ रहा है और अभी भी जारी है मतलब पहले से अब तक actually बीन का इस्तमाल तुम समझ लो जो काम पहले से भी चल रहा है और अब तक भी हो रहा है लंबे समय से जो काम हो रहा है तो वहाँ पर क्या रखता है बीन तो मैंने क्या का युवराथ सुबह दो बजे से खेल रहा है तो दो बजे से खेल ली रहा है अभी भी खेल रहा है इसलिए आपे बीन लग गया समझ मैं है ना चलिए आईए देखते हैं कुछ इसके सेंटेंस बढ़िया बढ़िया तो आप लोग जल्दी से मुझे जवाब देंगे चलिए मैं पूसता हूँ वह दस फ्रत निगव थे पी रहा है हाँ he के साथ के आएगा has आईगा he has been taking tea drinking नहीं आता है चाय के लिए taking आता है taking tea for 10 minutes 12 minutes बिलकुल सही है, फॉर आएगा, दस मिनट है, इन डेफिलिट टाइम है, कोई निश्चित समय नहीं है, है ना, दस मिनट है, टाइम का इंटरवल है, यह पता नहीं चल रहा है कि कोई टाइम कितने है, सुबह से, साम से, रात से, है ना, He has been taking tea for 10 minutes, पिता जी सुबह से अख़बार पढ़ रहे हैं, My father has been reading newspaper since morning, सुबह से यहने since morning, वह दो घंटे से आपका इंतजार कर रही है, ही नहीं आएगा, for आएगा, for two hours, for two hours, दो घंटे से अनिश्चित समय है, for two hours, बच्चे कई दिनों से यह नाटक देख रहे हैं, बच्चे को क्या बोलते हैं, children, children क्या है, plural, यहने have लगेगा, children have been watching, children have been watching this serial, for many days, for many days, वह सुबह से खेट में काम कर रहा है, in the field, since morning, बिल्कुल सही है, he has been working in the field since morning, next, बताईए, मैं यह किताब लिखता आ रहा हूं, मतलब मैं पहले से यह किताब लिख रहा हूं, मैं, मैंने क्या है, first person, I have, I have been writing this book, very good, मैं किताब लिखता आ रहा हूं, I have been writing this book, देखे, इसमें समय नहीं दिया आपको, फिर भी यह present perfect continuous है, I have been writing this book, अब नहीं दिया है समय, तो मतलिको कुछ, मगर मैं लिखता आ रहा हूं, यहने, I have been writing this book, सीता दो घंटे से नास्ता बना रही है, सीता हैस बीन आएगा, बार-बार गलती मत करिये, सीता हैस बीन, preparing breakfast, preparing breakfast, cooking नहीं आएगा, cooking नहीं पकाना, नास्ता बनाने को preparing breakfast, for two hours, बिल्कुल सही, देखे, वर्ब का ध्यान लगा करिए, हर जगे, इज मर नहीं लगता है, इज मर केवल, simple और continuous में लगता है, perfect में has been, have been लगाना ना भूले, चलिए, वह सुबह से मेरा इंतजार कर रहा है, वह सुबह से मेरा इंतजार कर रहा है, he has been waiting for me, since morning, बिल्कुल सही, he has been waiting for me since morning, बिल्कुल सही, चलिए, अब देखते हैं, negative देखते हैं, अब देखें, negative में कहा लगाना पड़ता है, हर बार negative में जो वर्व लगती है जो not लगता है वो कहां लगता है वो main वर्व के बाद में लगता है क्या लगता है main वर्व के बाद में तो यहां भी समझना बहुत आसान है यहां पर main वर्व कौन है has या have कौन है has या have तो has या have के बाद यहाँ पर not घुच जाएगा क्या घुच जाएगा not तो negative का मैं आपको structure एक बर बताया देता हूँ आपको बड़े आराम से समझ माया जागा ये देखें negative का structure है सबसे पहले आएगा subject फिर आएगा has या have फिर आएगा not, फिर आएगा been फिर बर्ब की first form ing और object और since for जैसा लगाते थे वैसे का, वैसा समझ गया ना, तो एक मैं example बना दिता हूँ ये ना, क्या मैं एक बना दिता हूँ युबराज सुबह से सुबह से नहीं खेल रहा है युबराज सुबह से नहीं खेल रहा है देखिए, बनाता हूँ, सेट करता हूँ सबस्पले subject कौन है, युबराज समझ गया ना, युबराज third person है, तो क्या आएगा has आएगा, has के बाद आएगा not फिर क्या आएगा, been युबराज आगया, has आगया ये देखो, युबराज has, फिर not आगया, been आगया है, फिर क्या होगा, playing है ना, और फिर क्या हैगा, since morning, युबराज has not been playing since morning, युबराज has not been playing since morning तो ये negative का हो गया, चली आईए मैं बोलता हूँ, कुछ आप लोग जबाब देंगे मैं पिछले साल से driving नहीं कर रहा हूँ I have not I have not driving, अरे, been कहा जाएगा I have not been driving हाँ, पिछले साल से, for last year, for last year, पिछले साल कोई fix time नहीं है है ना, for last year, वह सुबह से खाना नहीं खा रहा है Yes, he has not been eating eating, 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 चाय, पीने के लिए taking, eating the food since morning eating the food since morning इस रास्ते पर एक घंटे से कोई नहीं चल रहा है इस रास्ते पर एक घंटे से कोई नहीं तो कहां से इस तर्मा किस श्टार्ट होगा कोई नहीं, no one क्या हैगा, no one has अच्छा आप बोलोगे no one में has क्यों लगा, no one मतलब होता है singular, no one मतलब हाँ, no one मतलब singular होता है कोई नहीं आया, कोई नहीं आया मतलब कोई नहीं आया, कोई नहीं आया मतलब जब कोई नहीं है, तो क्या होगा, singular ही तो होगा अगर दो लोग होते तो plural होता बट कोई नहीं है तो उसकों क्या मान के चरेंगे singular तो no one के साथ क्या लगेगा हाँ none भी लग सकता है है ना no one की जगे none भी लगा सकते हो तो no one has been no one has been walking in this way in this way एक घंटे से में क्या आएगा since की for for आएगा for one hour for one hour तो क्या बनेगा no one has been walking on this way अच्छा मैंने गलती से in this way बोल दिया on this way for one hour चलिए अगला बताईए वह दो दिन से school नहीं जा रहा है वेरी गोड़ी अगला बताईए अब आते हैं इंट्रोकेटिब के लिए रूल वही है अब इंट्रोकेटिब में दो तरीके हैं एक में डब्लू एच फैमिली इस्तमाल होगी और एक में डब्लू एच फैमिली इस्तमाल नहीं होगी करना क्या है मैं आपको structure बना के दिखा देता हूँ इंट्रोकेटिब का सुबह से खेल रहा है खेल रहा है देखे यहाँ पर डबलू एच वर्ड इस्तमाल नहीं होगा क्योंकि यह प्लेन इंट्रोगेटिव कॉस्चन है है ना तो इसमें कैसे इस्तमाल होगा देखे युवराज सुबह से खेल रहा है क्या योगरा सुबह से खेल रहा है तो इसका rule होता है अगर wh word है तो number one पर wh word रख देना नहीं है तो क्या आएगा has या have उसके बाद में आएगा subject क्याएगा उसके बाद में subject फिर उसके बाद verb की first form plus ing और फिर object आएगा और फिर आएगा since या for since या for उसके बाद आएगा क्या आपका time जो था सुबह से साम से जो भी है उसका नाम आजाएगा समझ में आगे ना चले आएगे देखते है इसको बनाता हूँ मैं क्या युबराज तो इद भी है देखो क्या है simple integrative है कोई wh word नहीं है क्या के लिए simple आएगा has क्या हैगा has क्योंकि इसमें कोई wh word नहीं है तो नहीं आ रहा है तो जो है अपना क्या लग रहा है क्या के लिए कुछ यूज नहीं होता सीरे has लगेगा या have लगेगा तो युबराज क्या singular है युबराज क्या है singular third person है तो युबराज के लिए has लगेगा has युबराज फिर इसके बाद क्या बीन भूल गया मैं अच्छा मैं भूल बीन भूल गया था यहाँ पर बीन भी लगए क्या लगेगा हाँ बीन लगेगा has युबराज been playing cricket since morning समझ में आया और लाश्ट में question mark has युबराज being playing cricket since morning देख लिए वर्ड देखे डबलो ह फैमिली आ गया पहले फिर उसके बाद क्या आएगा has या have क्या आएगा has या have फिर उसके बाद में क्या आएगा subject आएगा फिर दॉक्तर सुबह से मरीजों को देख रहा है मरीजों को देखने को बलते हैं checking the patients checking the patients बताईए क्या होगा has the doctor been checking the patients हाँ सुबह से since morning बिलकुल सही has the doctor been checking the patients since morning मैं कब से गाने गा रहा हूँ मैं कब से रेखो कब आ गया कब को क्या बोलते हैं क्या बोलते हैं मैं कब से मतलब WH question बनेगा since when यह पर आगे क्यों लगाँ वर्चे जा से गाने गा रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर कब से question में ही आ गया समय जो है समय कॉश्चन में ही आगया बुली आई ये की नहीं आया है ना हाँ कब से कब से गाने गा रहा हूँ मैं कब से गाने गा रहा हूँ क्लियर हो गए ना कितने समय से अब मैं एक चैश बता दूँ आप यहाँ पे सिंस भी लगा सकते हैं आप for भी लगा सकते हैं ठीक ना क्योंकि ऊपर देखिए मैंने आपको बताया था जब मैं आपको since or for पढ़ा रहा था देखिए यहाँ पे है ना yes यह देखिए since that day since that day since childhood है ना since my dad was born ठीक ना तो आप यहाँ पे since when का इस्तमाल आपने किया है तो यहाँ पे since when का बौध ही करा रहा है कि आपको यह बताया जाएगा कि तुम सुबह से गाना गा रहे हो तुम एक घंटे से गाना गा रहे हो यह दोलब तुम सुबह से निश्चित ताइम से तुम गाना गा रहे हो तो इसलिए यहाँ पर यूज़ हुआ है मैं कबसे गाना गा रहा हूँ तो यहाँ पर क्या होगी यूज़गा Since when क्योंकि आप समझे इस चीज़ को अगर आप यहाँ पर since पीछे लगा ही नहीं सकते हो है ना और यदि मैं आपको यह sentence नहीं पढ़ा था तो आपका मन क्या कहता आप बोलते सर्फ फ्रॉम फ्रॉम मन करता लगी नहीं करता हाँ बट फ्रॉम तो जगे के लिए इस्तमाल होता है समय के लिए क्या यूज़ होता है since या for तो आएगा since when बोली एस यह बज़ दे कहा डबलू हवड फिर क्या आएगा have क्या आएगा have फिर क्या आएगा I फिर क्या आएगा I यह have क्यों नहींगा वैं तो singular है अरे when से मतलब नहीं है मैं मैं singular है मैं singular है मगर मैं first person है ना और first person के लिए क्या यूज़ होता है have क्या यूज़ होता है have I और we के लिए क्या यूज़ होता है being, विएन, क्या आएगा? बीन, फिर क्या आएगा? Singing, और फिर क्या आएगा? Songs, फिर क्या आएगा? Songs, चलिए तुम दो घंटे से कहां चुपते रहे हो? तुम दो घंटे से कहाँ चुपते रहे हो? पताएं ये कहाँ शुरूगा? where से? Where have you been hiding for two hours? क्या तुम्हारा भाई पाँच साल से इस स्कूल में पढ़ रहा है क्या तुम्हारा भाई पाँच साल से इस स्कूल में पढ़ रहा है क्या से है तो डब्लू एच वर्ड नहीं लगा ना आपको सीधे तुम्हारा भाई योर ब्रदर है ना तो है जाएगा क्या आएगा है सिंगुलर की बात हो रही है है ना तो has your brother has बोलिए क्या होगा has your brother singular brother है been आएगा been has your brother been studying in this school हाँ पांच साल से कोई निच्च टाइम नहीं है for five years for five years has your brother been studying in this school for five years where five साल से कहां रह रहा है where five साल से कहां रहा है देखिए where five साल से कहां आ गया I.W.H. word आ गया कहां सुरूआ तो कि where से where he where has he where has he been living for five years for five years ठीक है ना तुम दो साल से इस सहर में क्या कर रहे हो देखो भाई साब तुम दो साल से सहर में किया क्या बाद में आ गया है मतलब व-H word लगेगा क्या है ड़ु-H word क्या हैगा with और you तुम के लिए क्या आथा है तुम कौन सा परसान है तुम कौन सा पर second person है second के लिए क्या हो जो have क्या होगा what have के बाद क्या आएगा यू के बाद सब्जेक्ट आता है भाई वाट हैव यू बीन वाट हैव यू बीन डूइंग डूइंग इन दिस सिटी इन दिस सिटी फॉर टू यर्स समझ में आ गया चलिए तो बच्चो ये था अपना इंट्रोगेटिव अब इसके बाद इन आता है निगेटिव इंट्रोगेटिव तो इसका बहुत ही सिंपल रूल होता है डबल्व मेश फैमिली पहले आती है फिर इसके बाद हैज या हैव आता है सब्जेकт आता है सब्जेक्ट के बाद सीठी आपको क्या रखना है not क्लियर हुआ ना क्योंकि देखो negative में आप has या have के बाद note लगाते थे आपको याद होगा negative में कहा लगाते थे not have या has के बाद but have या has तो पहले जा चुका है तो अब subject के सामने सीधे क्या आएगा not आएगा उसके बाद क्या आएगा been आएगा been के बाद verb की first form plus ing फिर object since for जो क्या युवराज सुबह से नहीं खेल रहा है क्या युवराज सुबह से नहीं खेल रहा है ये negative interrogative है देख लो हाँ या ना हाँ क्या युवराज सुबह से नहीं खेल रहा है तो क्या has युवराज है ना युवराज के बाद क्या आएगा not क्या आएगा not के बाद क्या इसमें has, फिर युबराज, फिर not, फिर been, फिर क्या आएगा playing, playing since morning, चलिए बताईए, वह सुबह से क्यों नहीं जा रहा है, वह सुबह से क्यों नहीं जा रहा है, क्या वह चार वजे से नहीं पढ़ रहा है, क्या वह, क्या आगया है, has से सुरुवात होगी, has, he, he के बाद not, has he not been studying since four o'clock, विल्कुल सही, has he not been studying since four o'clock, तुम कई दिन से काम क्यों नहीं कर रहे हो, है न, why, has नहीं आएगा, भाई, have आएगा, तुम है, तुम कौन सा person, second person, second person के साथ, तुम, यानि मैं हुआ first, तुम हुए second, second person में have लगता है, why have you not been, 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 been doing the work, the work from many days, for many days, काई दिनों से fix नहीं है, for many days, why have you not been doing the work for many days, क्या तुम दो दिन से उससे बात नहीं कर रहे हो, have you not been talking to him for two days, for two days, तो ये था बच्चों, present perfect continuous की practice यहाँ पर पूरी हो चुकी है, तो अगले class में चलेंगे, ले करके, present हो चुका है खत्म, तो अगले में हम लेके चलेंगे, past indefinite, क्या लेके चलेंगे, past indefinite, thank you so much for being with Loki, कि इस सरने लेम्टे डिश्टरे जुन, धन्यवाद,